नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम class 10th के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि trigonometry का है और इस क्वेश्चन का यूज हमारे लाइफ में अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि जब भी हम एग्जाम देते हैं ना, इस टाइप के क्वेश्चन हमेशा आते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है 5 नंबर का पूछता है और 5 नंबर एग्जाम में हमारे लिए बहुत ही मायने रखता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको trikonamiti का ऑल फार्मूला याद होना चाहिए, यानी पूरा फार्मूला आपको ऑलरेडी याद होना चाहिए। उसके बाद इसको काफ़ी आसानी से केवल एक से दो फार्मूला का यूज करके सॉल्व कर सकेंगे। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है और सिद्ध क्या करना है। देखिए हमारा हेडिंग है सिद्ध करें कि क्या करना है, सिद्ध करना है। सिद्ध क्या करना है, देखिए रूट ओवर में वन प्लस साइन ए है, बाटा में क्या है वन माइनस साइन ए, और इसके बराबर में आपको सिद्ध करना है यानी प्रूव्ड करना है सेक ए प्लस का टेन ए। तो जब भी आपको इस तरह का क्वेश्चन दिया रहे तो या तो आप राइट हैंड साइड लेकर लेफ्ट हैंड साइड सिद्ध कर सकते हैं या लेफ्ट हैंड साइड लेकर राइट हैंड साइड सिद्ध कर सकते हैं, यानी बायां पक्ष लेके दायां पक्ष सिद्ध करेंगे या फिर दायां पक्ष लेकर आप बायां पक्ष सिद्ध कर सकते हैं। देखिए हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, यानी यहाँ पर लिखेंगे L H S, L H S लेंगे। तो एल एच एस में क्या है, यहाँ पर देखिए सबसे पहले रूट ओवर है, एल एच एस बराबर देंगे root over one plus sine A, तो यहाँ पर लिखेंगे वन प्लस क्या है साइन ए है। अब देखिए बाटा में क्या है one minus sine A, one minus sine A, ये हमारे दिया गया है और हमको सिद्ध करना है sec A plus tan A. तो जब भी आपको इस तरह का फॉर्म में कोई भी क्वेश्चन दिया रहे तो आपको करना क्या है, यहाँ पर हरों का परिमेयकरण करना है। देखिए कोई भी संख्या होता है अगर बाटा में है ना, तो बाटा में होता है संख्या है तो उसको हम भिन्न कहते हैं, और भिन्न में क्या होता है, इस बाटा के ऊपर वाले नंबर को अंश बोलते हैं और इस बाटा के नीचे वाले नंबर को क्या बोलते हैं, हर बोलते हैं। तो हम इस हर का परिमेयकरण करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा करना क्या है। देखिए सबसे पहले क्या है, इसी क्वेश्चन को लिखेंगे, यहाँ पर क्या लिखेंगे इसी तरह का। अब देखिए यहाँ पर एक बड़ा सा रूट देंगे और बड़ा सा रूट के अंदर क्या देंगे, वन प्लस साइन ए है, लिखेंगे वन प्लस साइन साइन ए और बाटा में क्या है वन माइनस साइन ए है ना। अब देखिए करना क्या है, हरों का परिमेयकरण करना है। तो हरों का परिमेयकरण करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर हम गुना का चिन्ह देंगे। अब जितना बड़ा बाटा है ना वो यहीं पर उतना बड़ा बाटा देंगे और इसका परिमेयकरण करना है। तो परिमेयकरण में क्या होता है, अगर यहाँ पर प्लस का चिन्ह है तो यहाँ पर आपका माइनस का चिन्ह होगा, अगर यहाँ पर माइनस का चिन्ह है ना तो यहाँ पर आपका प्लस हो जाएगा, बस यही ध्यान में रखना है। तो वन माइनस साइन है तो यहाँ पर आपका वन प्लस साइन ए हो जाएगा। अब यही सेम नीचे भी लिखेंगे, यहाँ पर भी वन प्लस साइन ए, यानी हर का हमने परिमेयकरण कर दिया। अब देखिए सिंपल से यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर बड़ा सा रूट है और इसके अंदर में क्या है, वन प्लस साइन है, यहाँ पर गुना का चिन्ह है और यहाँ पर भी वन प्लस साइन है, यानी ये दोनों सेम है ना। तो हम इसको क्या कर सकते हैं, देखिए one plus sine one plus sine है, यानी डबल वन प्लस साइन है, तो हमें हम क्या करेंगे यहाँ पर वन प्लस साइन ए का स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर का मतलब होता है डबल। अब देखिए बाटा में क्या है, तो देखिए वन माइनस साइन ए और वन प्लस साइन ए, तो देखिए A plus B into A minus B का फार्मूला होता है ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर। यानी कहने का मतलब क्या है कि ए स्क्वायर तो ए की जगह पर क्या है एक है और बी की जगह पर क्या है साइन है, यानी हम करेंगे क्या, सबसे पहले वन का स्क्वायर करेंगे तो आपका यहाँ पर हो जाएगा वन, और फार्मूला में होता है A square minus B square, तो ए का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर एक हो जाएगा और माइनस लिखेंगे, बी का स्क्वायर यानी साइन ए का स्क्वायर करेंगे तो आपका हो जाएगा साइन स्क्वायर ए। अब देखिए इस पर बड़ा सा रूट है तो बड़ा सा रूट देंगे। अब इस रूट को हटाना पड़ेगा और हटाने के लिए करेंगे क्या, देखिए अगर रूट हटेगा ना तो ये स्क्वायर कट जाएगा, रूट से ये स्क्वायर कट जाएगा और यहाँ पर भी स्क्वायर है तो ये भी आपका कट जाएगा। अब देखिए सिंपल से यहाँ पर क्या बचेगा, तो वन प्लस साइन ए हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर वन माइनस क्या है, साइन स्क्वायर ए है, तो यहीं पर आपको फार्मूला का यूज करना है। One minus sine square A के बराबर होता है क्या होता है, तो कॉस स्क्वायर ए। क्या होता है, इसके बराबर क्या होता है, कॉस स्क्वायर ए। तो हम बाटा में कॉस स्क्वायर ए लिख सकते हैं, लेकिन रूट है तो रूट को हटाएंगे ना, तो रूट से स्क्वायर कट जाएगा, यानी ये स्क्वायर कट जाएगा, सिर्फ आपका कॉस ए यहाँ पर बच जाएगा। क्या बच जाएगा, कॉस ए। अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको माइंड का यूज करना है। अब देखिए सिंपल सा वन प्लस साइन ए के बटा में क्या है, कॉस ए है, यानी वन के बटा में भी कॉस ए है और साइन ए के बटा में भी कॉस ए है, तो लिखेंगे one by cos A plus है तो प्लस, और यहाँ पर साइन ए और बाटा में क्या है, कॉस ए, तो बाटा में कॉस ए लिखेंगे। अब देखिए वन बाई कॉस ए का फार्मूला होता है सेक ए, याद होगा आपको क्या होता है, सेक ए प्लस ए तो प्लस, और साइन ए बटा कॉस ए का फार्मूला होता है टेन ए, जो कि हमारा आर एच एस यहाँ पर आ चुका है। देखिए हमारा sec A plus tan A सिद्ध करना था, जो कि यहाँ पर हमारा दिया गया है। ये हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया था, यानी एल एच एस लिया था, और राइट हैंड साइड में sec A plus tan A जो है हमारा यहाँ पर आ चुका है। और इसी तरीक़ा से आप काफ़ी आसानी से इस तरह के क्वेश्चन यानी class 10th के त्रिकोणमिति के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।